आज हम बात करने वाले हैं आउट्साइड अप और आउट्साइड डाउन के बारे में अपका मतलब होता है उपर जाना ठीक है और यह जो डाउन कारत होता है नीचे जाना तो इसी परकार हमारे पास दो चार्ट पेटन हैं एक यहां पर है बुलिस जो उपर जाएगा और एक है यहां पर बेरिस जो नीच जाएगा तो आज हम इनी के बार में बात करने वाले हैं तो आएए सुरू करते हैं यहां पर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं आउट्साइड अप के बारे में आउट्साइड अप के अंदर यह जो दो केंडल आपको दिख रही है वो इंगल फिंग की तरह भी दिखाई दे रही होगी इसी परकार इसके अंदर भी यह जो दो है वो इंगल फिंग की तरह दिखाई दे रही होगी तो अगर आपने इंगल फिंग वाला वीडियो नहीं द या कि बनने के बाद इसके बाद यह उपर के और इस चार्ट को रिवर्स करने का काम करता है यह चार्ट ठीक है तो यहाँ पर यह बनता कैसे है यहाँ पर यह जो चार्ट है वो नीचे गिरता है इसके बाद हम यहाँ पर एक रेड केंडल बनती है जो इस green candle से उपर जाके close करती है तो इस परकार यह है जो चार्ट किसी चार्ट के अंदर बनता हुआ दिखाए देते हैं तो हम उसे के देते हैं outside up तो इसके हम example भी देख लेते हैं तो हम यह आप पर सबसे पहले इसके बारे में देखते हैं यह देखिए यह जो चार्ट है वो इस परकार से गी रहा था इसके बाद एक red candle बनती है फिर एक green बनती है उसके बाद एक और green बनती है और चार्ट अब हो जाता है तो इसके बाद हम इसका एक real example भी देख लेते हैं हमने real example यह है अडानी पोर्ट से यह बनता है और चार्ट को उपर के और यह रिवर्स कर देता है इसके बाद हम बात कर लेते हैं outside down के बारे में तो इस परकार से हमी यह जो चार्ट दिखता है तो यह टोप पर बनने वाला है ओर टौप पर बनने के बाद ये चार्ट को नीचे की तरफ रिवर्स करने वाला है तो ये बंता कैसे है तो मा लेते हैं कि ये जो Green Candle है वो बनती भी इवो उपर की तरफ जा रही है तो यहाँ पर एक Green Candle बनती है इसके बाद एक Red Candle बनती है और इसके बाद एक और red candle बनती है यह जो candle है यहाँ से open होती है और उपर जाके close करती है इसके बाद आगे वाली candle है वो open तो उपर से होती है लेकिन यह close नीचे करती है और इसके बाद आगे वाली candle है वो उपर से open होती है लेकिन यह close करती है नीचे से मतलब यह जो candle है इसके नीचे आके यह close कर देए तो इस परकार का यह जो chart pattern इसे हम कहते हैं outside down यह किसे chart के top पर बनता है तो यह chart को नीचे की तरफ reverse कर देता है तो इसके बाद हम यहाँ पर इसका example देख लेते हैं तो इस परकार इसके अंदर यह बनता हुआ रहा रहता है और यह इसका top area के अंदर यह chart form होता है तो यह chart यहाँ पर गिर जाता है तो यह था आज का वीडियो आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो चलगा उते वीडियो को like कर देना, comment कर देना और share कर देना अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर देना तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए, okay, bye